Good morning guys, welcome to banking English maniac. Weekly the Hindu article में आप सबका स्वागत है। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का पहला वर्ड।
पहला वर्ड पहला वर्ड है रिविटेड। इसका मतलब होता है मोहित करना या फिर फैसिनेट करने को कहा जाएगा रिविटेड, जो आपको अपनी तरफ आकर्षित करे या मोहित करे वो होता है रिविटेड। इनग्रॉस, ग्रिप, कैप्टिवेटेड ये इसके synonym है, इनका मतलब भी होता है मोहित करना। मैस्मराइज करना ये भी इसका एक synonym होगा। हिप्नोटाइज करना आ, और क्या रैप्ट एक अच्छा वर्ड है, इसका मतलब ही मोहित करना होता है। स्पेल बाउंड, इंथ्रोल्ड ये भी इसके synonym होंगे। इन सब का मतलब होता है मोहित करना या आकर्षित करना। antonyms होगा इसका बोर, डिसइंथ्रोल्ड, डिसइंटरेस्टेड ये इसके antonyms होंगे। डिसइंटरेस्टेड जो बिल्कुल भी आकर्षित नहीं है, अनाकर्षक है। डिसइंथ्रोल्ड मीन्स होता है रिलीज होना या फिर सेट फ्री, मतलब बंधन से मुक्त होना, रिलीज होने को कहा जाएगा डिसइंथ्रोल्ड। मतलब रिवेटेड मतलब क्या होता है, किसी से मोहित होना, बंधन में आ जाना, लेकिन डिसइंथ्रोल्ड मीन्स होता है बंधन मुक्त होना, ठीक है। तो ये होगा। एग्जाम्पल होगा इसका, he was riveted by the news reels shown on television. जो टेलीविज़न पर जो न्यूज़ रील है वो उससे मोहित था या फिर आकर्षित था, आकर्षित था, ठीक है। तो ये होगा। अगला वर्ड है ग्रीगेरियस। इसका मतलब होता है सुसामाजिक या फिर जो सोशिएबल है, मतलब जो मिलनसार है, फ्रेंडली है, उसे कहा जाएगा ग्रीगेरियस, जो सोशल पर्सन है। जैसे यहाँ पे ये दिख रहा होगा, ये जानवर कैसे हैं, ये काफ़ी सुसामाजिक हैं, सोशल हैं, आपस में मिलकर रहते हैं। तो ये होता है कॉर्डियल, कंपेनिएबल, अफेबल, ये इसके synonym होंगे। अफेबल मीन्स क्या होता है, मिलनसारिता, ठीक है। कन्वाइवियल होगा, कन्वाइवियल मीन्स भी क्या होता है, सामाजिक या फिर फ्रेंडली इंसान को कहा जाएगा। antonyms क्या होगा इसका, unsociable, reserved, stand office, anti social, ये इसके antonyms होंगे। रिजर्व मतलब जो अकेला रहना पसंद करता है, स्टैंड ऑफिस जो अकेला रहता है, ठीक है। एंटी सोशल है जो बिल्कुल भी सामाजिक नहीं है, असामाजिक है, तो ये इसके antonyms होंगे। एग्जाम्पल इसका, he was a popular and gregarious man, वो जो है एक फेमस और सामाजिक इंसान था, ठीक है। तो ये होगा। अगला वर्ड है इंड्यूस। इसका मतलब होता है मनाना या फिर परसुएट करने को कहा जाएगा इंड्यूस, या फिर किसी को मोटिवेट करना या फिर किसी को एक्साइट करना, इंस्टिगेट करना, इंसाइट करना, ये होता है इंड्यूस। कन्विंस, प्रॉम्प्ट, प्रोवोक, ये भी इसके synonym होंगे। इनका मतलब ही किसी को मनाना या फिर किसी को उत्साहित करना, उकसाना, ठीक है, इस टाइप के सेंस देगा।
राइज टू समवन, ये भी एक फ्रेज है, इसका मतलब ही किसी को उकसाना, बढ़ावा देना। और क्या होता है, इंसाइट होता है, इंस्टिगेट होता है, इम्पेल, ये भी इसके सिनोनिम होंगे। सेट ऑफ होता है, इसका मतलब ही किसी को प्रेरित करना। स्टर, अर्ज, कॉक्स, ये भी इसके सिनोनिम। कॉक्स मतलब किसी को मनाना या किसी को ठगना, दोनों ही सेंस देता है। अर्ज मीन्स भी क्या होता है, किसी को प्रेरित करना, तो ये इसके सिनोनिम होंगे। antonyms होगा इसका डिसवेड करना, किसी को प्रिवेंट करना, सप्रेस करना, रिस्ट्रेन करना। सप्रेस मतलब दबाना, डिसवेड मतलब किसी को हतोत्साहित करना, ठीक है, तो ये इसका antonyms होगा। एग्जाम्पल इसका, we couldn't induce the old lady to travel by air. हम बुजुर्ग महिला को आ, हवाई जहाज़ से यात्रा करने के लिए मना नहीं पाए या उसे प्रेरित नहीं कर पाए, ठीक है। तो ये अगला वर्ड है मार्जिनल। इसका मतलब होता है मामूली या फिर स्लाइट को कहा जाएगा मार्जिनल। अब मार्जिनल डिफरेंस मतलब बहुत ही कम डिफरेंस है या मामूली सा है, आ, लो है या फिर नेग्लिजिबल है, मतलब नगण्य टाइप का, इतना कम है, माइनर है, ये होता है मार्जिनल, स्मॉल, टाइनी, इनसिग्निफिकेंट, ये भी इसके सिनोनिम होंगे। इनसिग्निफिकेंट मतलब जो महत्वहीन है, टाइनी है, बहुत ज़्यादा छोटा है, जैसे मोबाइल है ये कैसा है, टाइनी है, बहुत छोटा है, स्मॉल है, तो ये होता है मार्जिनल, मिनिमल, ये भी इसका एक सिनोनिम होगा। antonyms क्या होगा इसका, वास्ट, प्रोफ्यूज, अबेंडेंट, प्लेंटीफुल, ये इसके antonyms होंगे। प्लेंटीफुल मतलब बहुत ज़्यादा अधिकता है, जो अबेंडेंट है, प्रोफ्यूज है, बहुत बड़ी मात्रा में है, वास्ट है, व्यापक है, ठीक है, तो ये इसका antonyms होगा। एग्जाम्पल इसका, it made only a marginal difference, ये केवल आ, बहुत कम अंतर ले पाए या मामूली सा अंतर ला पाया, ठीक है, तो ये होगा। अगला वर्ड है स्वीपिंग। इसका मतलब होता है व्यापक या फिर एक्सटेंसिव को कहा जाएगा स्वीपिंग, मतलब जो बहुत बड़ा हो, व्यापक हो, आ, बहुत बड़ी उसकी रेंज हो, काफ़ी लंबा फैला हुआ है, ब्रॉड है, एक्सटेंसिव है, ये होता है स्वीपिंग। वाइड रेंजिंग, ग्लोबल है, वास्ट है, वास्ट मीन्स भी क्या होता है, व्यापक, तो ये इसके synonym होंगे। जैसे कि इमेज में दिख रहा होगा जो पेड़ हैं ये क्या है, व्यापक क्षेत्र में लगे हुए हैं, ठीक है, तो ये होता है स्पेसियस, पैनोरेमिक, ये भी इसके synonym होंगे। पैनोरेमिक मीन्स भी क्या होता है, जो आ, बहुत बड़ा है, बहुत बड़े दृश्य में है, ठीक है, बहुत बड़े क्षेत्र में है, तो ये इसके antonyms होंगे, ये synonym होंगे। antonyms होगा इसका नैरो, लिमिटेड, माइनर, जो बहुत कम है, ठीक है, तो ये इसका antonyms होगा। एग्जाम्पल इसका, the citizens voted for sweeping reforms, citizens ने एक व्यापक रिफॉर्म्स के लिए वोट किया, ठीक है, तो ये होगा। अगला वर्ड है श्रग। इसका मतलब होता है उपेक्षा करना या फिर डिसरिगार्ड करने को कहा जाएगा श्रग। डिसरिगार्ड मतलब नज़रअंदाज करना या अवहेलना करना, उपेक्षा करना।
जैसे कि पेरेंट्स बच्चों को कुछ बोलते हैं करने के लिए, then they raise their shoulders to indicate lack of knowledge, कि हमें नहीं मालूम, ठीक है। इस तरीके से उनकी अवहेलना करते हैं। जैसे इमेज में भी दिख रहा होगा, इसको देखे लग रहा है कि उसने बात को एकदम से डिसमिस कर दिया। टेक नो नोटिस ऑफ, तो ये इसके सिनोनिम होंगे। ब्रश ऑफ होगा, किसी चीज़ को दरकिनार करना, तो ये इसके सिनोनिम होंगे। antonyms क्या होगा इसका? हीड करना, मतलब नोटिस करना, ध्यान देना, रिट्रीट करना, माइंड करना, तो ये इसके antonyms होंगे। एग्जाम्पल इसका, the managing director shrugged off the criticism. जो मैनेजिंग डायरेक्टर है उसने क्रिटिसिज्म को डिसमिस कर दिया या डिसरिगार्ड कर दिया या उसकी उपेक्षा कर दी, आ, उसको नज़रअंदाज कर दिया, ठीक है, नज़रअंदाज कर दिया। तो ये होगा इसका एग्जाम्पल। बढ़ते हैं अब आगे। तो गाइस अगला वर्ड है इम्पोर्च्यून। इसका मतलब होता है जिद करना या फिर रिक्वेस्ट करना या सॉलिसिट करने को कहा जाएगा इम्पोर्च्यून। सॉलिसिट मतलब याचना करना, जैसे कि ये कर रहा है या हाथ जोड़ के क्या कर रहा है, please stay with me this month, अपनी सैलरी को बोल रहा है कि इस महीने मेरे साथ रुक जाइए, ठीक है। तो ये मतलब हाथ जोड़ के किसी के सामने विनती करना या रिक्वेस्ट करना, ये होता है इम्पोर्च्यून। जैसे कि वो पेपराजी वाले आपने देखे होंगे, उसमें आते रहते हैं वो रील्स में, तो उनकी एक फ़ोटो के लिए क्या करते हैं, उनके सामने लगे रहते हैं, प्लीज़ मैम एक फ़ोटो दे दीजिए, ठीक है। कोई हीरो निकला नहीं, गाड़ी से निकला नहीं कि वो पहुंच जाते हैं, तो क्या करते हैं वो भीख मांगते हैं उनसे एक फ़ोटो के लिए, जिद करते हैं कि एक दे दो, तंग करते हैं, ठीक है। तो इस टाइप का सेंस रहता है इम्पोर्च्यून। बिसीच करना, इम्प्लोर करना, इंट्रीट करना, किसी से बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट करना, हाथ जोड़ के विनती करना, ये होता है इंट्रीट, इम्प्लोर और बिसीच। पेस्टर, किसी को परेशान करना, हाउंड, पीछे ही पड़ जाना, ठीक है, जैसे वो पढ़ते हैं, बेजर करना, तो ये इसके synonym होंगे। antonyms क्या होगा इसका? किसी को सजेस्ट करना, प्लीज करना, मतलब खुशी देना, ऑब्लाइज करना, सेटिस्फाई करना, ठीक है, या फिर हिंट देना किसी को, आ, तो ये इसके antonyms हो गए। एग्जाम्पल इसका, I importune you to help them, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप उसकी हेल्प कर दो, ठीक है, तो उनकी हेल्प कर दो, तो ये इसका एग्जाम्पल होगा। अगला वर्ड है ट्रिब्यूलेशन। इसका मतलब होता है कष्ट या फिर ट्रबल को कहा जाएगा ट्रिब्यूलेशन, मतलब जो आपको दर्द है या कष्ट है या परेशानी है, ये होता है ट्रिब्यूलेशन। पैंग्स, थ्रोज, सफरिंग, ये इसके synonym है। पैंग्स मीन्स भी क्या होता है कष्ट, थ्रोज मीन्स भी क्या होता है कष्ट या जो दुख है आपको, तो ये इसका synonym होगा। आ, कुछ और synonym है जैसे ग्रीफ, वो, ऑर्डील, ऑर्डील मतलब अग्नि परीक्षा, तो ये भी इसका synonym होगा। वो मतलब दुख, ग्रीफ मीन्स भी दुख होता है, और वैक्सेशन होता है, इल फॉर्च्यून, ये भी क्या है कष्ट या दुखदायक को कहा जाता है इल फॉर्च्यून। और क्या था, एक ईडियम थी क्रॉस टू बियर, इसका मतलब ही होता है कष्ट, ठीक है, तो ये भी इसके synonym होंगे। antonyms क्या होगा इसका? Rest, ease, pleasure, joy, bliss, जो वरदान है या जो खुशी है उससे कहा जाएगा, ठीक है। जॉय मतलब आनंद, तो प्लेजर है या फिर कोई कष्ट नहीं है, आराम से है, रेस्ट है, ईज है, तो ये इसका antonym होगा। एग्जाम्पल इसका, he is not immune from tribulation, वो जो है किस कष्ट से बिल्कुल भी आ, सुरक्षित नहीं है या बचा हुआ नहीं है, ठीक है, तो ये होगा इसका एग्जाम्पल। अगला वर्ड है कैल्यूमनी, इसका मतलब होता है झूठा आरोप या फिर एक्विजेशन को कहा जाएगा कैल्यूमनी, मतलब जो किसी पर आरोप लगे जिससे कि उसकी इमेज खराब हो, उससे कहा जाएगा कैल्यूमनी। जैसे कि इमेज में दिख रहा होगा केजरीवाल जी पर अभी बहुत ज़्यादा आरोप लगे हैं, तो ये उन्हें क्या बोल रहे हैं, दिस इज कैल्यूमनी, ये जो है झूठे आरोप हैं, ये मेरी इमेज को ख़राब करने के लिए, ठीक है, तो ये होता है कैल्यूमनी। सिनोनिम होंगे इसके स्लेंडर, लाइबल, इंसल्ट, ये इसके सिनोनिम होंगे। स्लेंडर में भी क्या होता है, किसी की इमेज को ख़राब करना या धूमिल करने की जो आ, मंशा होती है, ठीक है, तो ये होगा। विचुपरेशन होगा, इसका मतलब भी झूठा आरोप होता है या फिर किसी की इमेज को ख़राब करना, स्मेयर करना, गंदा करना, स्टिग्मा। विलिफिकेशन, इसका मतलब क्या होता है, आरोप या फिर जिससे कि आपकी इमेज खराब हो, तो ये इसका सिनोनिम होगा। antonyms क्या होगा इसका, चेयरफुल, हैप्पी, जीनियल, प्लीजेंट, ये इसके antonyms होंगे। प्लीजेंट मतलब जो आपको सुखी दे, जीनियल सुखदायक को कहा जाएगा, तो ये इसके antonyms होंगे। एग्जाम्पल इसका, he was the victim of calumny, वह झूठे आरोपों का आ, शिकार है, ठीक है, तो ये हो जाएगा।
इम्पेंडिंग, इसका मतलब होता है निकट का या फिर इमिनेंट को कहा जाएगा इम्पेंडिंग, मतलब जो अप्रोचिंग है, ऑन द वे है, जल्दी होने वाला है, अपकमिंग है, उससे कहा जाएगा impending. At hand, close, looming, ये इसके सिनोनिम होंगे। लूमिंग मतलब मंडराना, तो जो काफ़ी नज़दीक है, एकदम से होने वाला है, उसे कहा जाएगा लूमिंग। एक इडियम आती है इन द पाइपलाइन, ये भी इसका एक सिनोनिम होगा, मतलब अभी कार्य होने ही वाला है या फिर इम्पेंडिंग है, ठीक है। ऑन द होराइजन होता है, इन द ऑफिंग होता है, इनका मतलब भी सेम होता है, ये तीनों भी इसके सिनोनिम होंगे। antonyms क्या होगा इसका, जो रिमोट है, काफ़ी दूर है, डिस्टेंट है, फार ऑफ है, डिलेड है, मतलब जो काफ़ी देर में है तो या दूर है, तो ये इसके antonyms होंगे। एग्जाम्पल इसका, हर रिटायरमेंट इज इम्पेंडिंग, उसकी जो रिटायरमेंट है वो क्या है, निकट है या होने ही वाली है, ठीक है, तो ये होगा। अगला वर्ड है नाइव, इसका मतलब होता है भोला भाला या फिर इनोसेंट को कहा जाएगा नाइव, मतलब जो सीधा साधा है, चाइल्ड लाइक है। एक होता है चाइल्डिश, तो चाइल्डिश से कंफ्यूज मत करना, चाइल्डिश एक नेगेटिव वर्ड है, इसका मतलब होता है जो बचकानी हरकतें करता रहे, मतलब गंदे वो हरकतें कर रहा, करता रहे, वो होता है चाइल्डिश। लेकिन चाइल्ड लाइक क्या है, जो बच्चों जैसा है, इनोसेंट है, ठीक है, दोनों में अंतर है। तो ये होता है नाइव मतलब जो भोला भाला है, अनसोफिस्टिकेटेड है, सिंपल है, आर्टलेस है, गलीबल है। गलीबल मतलब इनोसेंट, जैसे बच्चे होते हैं गलीबल होते हैं, उन्हें एकदम से बेवकूफ़ बनाया जा सकता है एक लॉलीपॉप के उस पर, ठीक है, एकदम से यकीन कर लेते हैं, तो जो दूसरे पर यकीन कर ले वो होता है गलीबल। कैलो, जैचून, ये भी इसके सिनोनिम होंगे।
ये भी क्या होता है भोला भाला। As green as a grass, ये भी क्या होता है जो बच्चों जैसा हो या फिर इनोसेंट हो, ये होता है as green as as grass, ठीक है। तो ये इसके सिनोनिम होंगे। और क्या होता है क्रेडुलस होता है, तो ये भी इसके सिनोनिम होंगे। antonyms क्या होगा इसका, सोफिस्टिकेटेड, जो जटिल है, वर्ल्डली है, सांसारिक है। स्लाई जो बहुत तेज है, मतलब कुटिल माइंड का है, वो होता है स्लाई। तो ये इसका antonyms होगा। एग्जाम्पल इसका, he so naive he will believe anything I tell him. वो जो है इतना भोला भाला है कि वो हर उस चीज़ पर यकीन कर लेता है जो कुछ मैं उससे बोलूँ, ठीक है। तो ये होगा। अगला वर्ड है अस्वाज, इसका मतलब होता है राहत देना या फिर रिलीफ को कहा जाएगा अस्वाज, मतलब काम लेसन, जो आपकी गुस्सा है उसको शांत कर दे या आपकी जो भूख है उसे मिटा दे, ये होता है अस्वाज। सिनोनिम होंगे इसके ईज, एलिवेट, सूद, ये इसके सिनोनिम होंगे। सूद में भी क्या होता है, आ, किसी चीज़ पर नरम लग, मरहम लगाना, एलिवेट करना, कम करना, आपका गुस्सा हो या फिर आपका दर्द है उसे एलिवेट करना, कम करना, मिटिगेट करना। अले, ये भी इसका सिनोनिम होगा। पैसिफाई करना, मॉलिफाई करना, क्वेंच, पैलिएट, ये भी इसके सिनोनिम होंगे। क्वेंच मतलब जो आप जो शांत कर दे, जो आपकी भूख को शांत करे, आपके प्यास को शांत करे, या फिर आपके गुस्से को क्वेंच कर दे, शांत कर दे, ये होगा। antonyms होगा इसका एग्रावेट करना, इंक्रीज करना, इंटेंसिफाई, वर्सन, और ज़्यादा ख़राब करना, ठीक है। तो ये इसके antonyms होंगे। एग्जाम्पल है इसका, talking to her helped to assuage my guilt. हाँ, उससे बात करके जो मेरा गिल्ट था उसमें थोड़ी सी राहत मिली या थोड़ा सा वो शांत हुआ, ठीक है, तो ये होगा। तो गाइस अगला वर्ड है स्करी। इसका मतलब होता है हड़बड़ी या फिर रस, जब आप कहीं के लिए तेज से भागते हो, स्पीड दिखाते हो, हड़बड़ी दिखाते हो, ठीक है, ये होता है स्करी। रेस, डैश, स्कूट, ये इसके सिनोनिम होंगे। डैश मतलब तेज से भागना, जैसे कि हॉस्पिटल के लिए ही डैश्ड फॉर हॉस्पिटल, वो हॉस्पिटल की तरफ तेज से भागा, ठीक है, तो ये होता है डैश। स्कूट में भी क्या होता है, तेजी से भागना, तो ये इसके सिनोनिम होंगे। बसल, स्प्रिंट, ये भी सिनोनिम होंगे। स्प्रिंट मतलब जैसे शॉर्ट रेस होती है, स्प्रिंट बोलते हैं उसे, उसमें क्या होता है सौ मीटर की होगी या दो सौ की, जिसमें तेज़ भागना होता है। बसल होता है तेज़ से भागना। स्कटल, स्कैम्पर, ये भी इसके सिनोनिम होंगे। antonyms क्या होगा इसका, स्ट्रॉल मतलब आराम से चहल कदमी करना, वेंडर घूमना आराम आराम से, साउंटर, टोडल, साउंटर में भी क्या होता है टहल कदमी करना, टोडल जैसे बच्चे होते हैं आराम आराम से चलते हैं, ठीक है, घुटनों पर। एम्बल होता है चहलकदमी होती है, तो ये इसके antonyms होंगे। एग्जाम्पल इसका, I was in such a scurry, मैं जो हूँ बहुत ही ज़्यादा स्पीड में था या हड़बड़ी में था। अगला वर्ड है हैरोइंग, इसका मतलब होता है उत्पीड़क या फिर डिस्ट्रेसिंग को कहा जाएगा हैरोइंग, मतलब जो एक ट्रॉमेटिक टाइप का हो, चीलिंग हो, जो आपको परेशान दे रहा हो, उत्पीड़न हो, ये होता है हैरोइंग। टॉर्मेटिंग, एक्सक्रूसिएटिंग, अलार्मिंग, ये इसके सिनोनिम होंगे। अलार्मिंग मतलब जो खतरा है, एक्सक्रूसिएटिंग ये भी क्या होता है उत्पीड़न, जैसे कि यीशु मसीह था, उनको क्या है क्रूस पर लटकाया गया था, उनका उत्पीड़न किया गया था, मतलब उनको, उनको परेशान किया गया था। टॉर्मेंटिंग किसी को परेशान करना, तो ये इसके सिनोनिम होंगे। अगोनाइजिंग होगा किसी को उत्पीड़न देना या परेशान करना। हार्ट रेंडिंग हृदय विदारक को कहा जाएगा, तो ये इसके सिनोनिम होंगे। नर्व रेकिंग होगा, चीलिंग हो गया, गट रेचिंग, ठीक है, तो ये इसके सिनोनिम होंगे। antonyms क्या होगा इसका? प्लीजिंग, जो आपको शांति दे, बियरेबल जिसे आप सहन कर सको, ठीक है, टॉलरेबल है जो, तो ये इसके antonyms होंगे। एग्जाम्पल इसका harrowing pictures of the children who had been murdered, बच्चों की जो है उत्पीड़न या फिर परेशान कर देने वाली या फिर आ, दर्द देने वाली पिक्चर जिनका जो है मर्डर हो गया था, ठीक है, तो ये होगा। अगला वर्ड है इंटर्मिनेबल, इसका मतलब होता है निरंतर या फिर कंटिन्यूअस को कहा जाएगा इंटर्मिनेबल, मतलब जो एंडलेस है, अनलिमिटेड है, इनफाइनाइट है, लिमिटलेस है, वो होता है इंटर्मिनेबल, या फिर जो कंटिन्यूअसली हो रहा है, ठीक है, ये होता है सीजलेस, पेरेनियल, परपेचुअल, ये इसके सिनोनिम होंगे। इनका मतलब भी जो निरंतर हो रहा है। पेरेनियल मतलब जो शाश्वत है, काफ़ी लंबे अरसों से चला आ रहा है, ये होता है पेरेनियल। प्रोट्रैक्टेड होता है जो लंबा है, काफ़ी खींचा हुआ है। इमेजरेबल है जिससे मेजर नहीं किया जा सकता क्योंकि काफ़ी बड़ा है, तो ये इसका एंड synonym होगा। antonyms क्या होगा इसका? ब्रीफ, एफेमेरल, इंटरमिटेंट, सीजिंग, ये इसके antonyms होंगे। इंटरमिटेंट मतलब जो आ, बिल्कुल भी निरंतर नहीं है, रुक रुक कर है। एफेमेरल क्षणिक को कहा जाएगा। सीजिंग रुकावट है जिसमें, ठीक है, तो ये इसका antonyms होगा। एग्जाम्पल इसका द जर्नी सीम्ड इंटरमिनेबल, जो यात्रा है वो क्या है, काफ़ी लंबी प्रतीत होती है, ठीक है, तो ये होगा। तो गाइज अगला वर्ड है स्लाइट, इसका मतलब होता है चालाकी या फिर कनिंगनेस को कहा जाएगा स्लाइट, जो कैसा है धूर्त टाइप का है या किसी के पास जो कला है, बुद्धिमत्ता है, आ, या फिर जो बहुत ज़्यादा तेज़ है, ठीक है, किसी को भी बेवकूफ़ बनाने की कला है, न डिसेप्शन है, आर्टिफिस, डेक्सटरिटी है। डेक्सटरिटी मतलब स्किल को कहा जाएगा, जिसके पास कोई स्किल है, ठीक है, ये होता है स्लाइट। इसे जो है स्लाइट से कंफ्यूज मत करना, S L I G H T, E अगर यहाँ से रिमूव कर दिया जाए उसका मतलब होता है थोड़ा, तो स्लाइट मतलब थोड़ा सा जो हल्का है वो होता है स्लाइट, आ, लेकिन ये क्या है स्लाइट मतलब चालाकी, कनिंगनेस, तो ई लग गया है, थोड़ा सा अंतर है।
अडेप्टनेस, एड्रोइटनेस, डेफ्टनेस, ये भी इसके सिनोनिम होंगे। इनका मतलब ही क्या होता है, बुद्धिमत्ता या फिर जो तेज़ है, ठीक है, ये होता है अडेप्टनेस, एड्रोइटनेस और डेफ्टनेस। antonyms क्या होगा इसका, इनकम्पिटेंस, इनएप्टीट्यूड, इनएप्टनेस, ये इसके antonyms होंगे। इनएप्टनेस मतलब एप्टनेस में होता है कुशलता और इनएप्टनेस अकुशल इंसान को कहा जाएगा। इनएप्टीट्यूड, ये भी क्या, एप्टीट्यूड मतलब जो तेज खोपड़ी का है, इनएप्टीट्यूड जो मंद बुद्धि है। इनकम्पिटेंस भी क्या होता है, जिसकी बस बात कुछ नहीं होता है, ठीक है, जो कम्पिटिट कर ही नहीं सकता, ये होता है इनकम्पिटेंस। तो ये इसका antonyms होगा। एग्जाम्पल है इसका, he accused mister McGregor of sleight of hand. उसने जो है मैकग्रेगर को उसकी जो हाथों की जो कला चालाकियाँ है उसके लिए एक्यूज किया या उसको दोषी ठहराया, ठीक है, तो ये होगा। अगला वर्ड है फ्लैगमेटिक। इसका मतलब होता है स्थिर या फिर कांस्टेंट को कहा जाएगा फ्लैगमेटिक। जो शांत है, स्थिर है, वो होता है फ्लैगमेटिक, ठीक है। इम्परटर्बेबल, सरीन, ये एपैथेटिक, ये इसके सिनोनिम होंगे। सरीन मतलब जो शांत है, अपैथेटिक जो जिस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, जो इमोशनलेस है वो होता है अपैथेटिक। इम्परटर्बेबल मीन्स भी क्या होता है, स्थिर या फिर कांस्टेंट को कहा जाएगा। इम्पैसिव होता है, ये भी क्या होता है, जो इनडिफरेंट टाइप का है, इमोशनलेस है, इनडिफरेंट है, स्टोलिड है, स्टोलिड मीन्स भी क्या होता है, स्थिर। तो ये इसके सिनोनिम होंगे। antonyms क्या होगा इसका, इमोशनल, पैशनेट, फर्वेंट, वेहिमेंट, ये इसके antonyms होंगे। इमोशनल जिसके अंदर कोई इमोशन है, पैशनेट, फर्वेंट, वेहिमेंट, इनका मतलब होता है जोशीला, जिनके अंदर जोश है, ठीक है, तो ये होगा। एग्जाम्पल इसका, she spoke in a flat phlegmatic voice, उसने जो है एक फ्लैट, सीधे और स्थिर आवाज़ में बोला, ठीक है, तो ये होगा। अगला वर्ड है पीस मील। इसका मतलब होता है थोड़ा थोड़ा या फिर ग्रेजुअल को कहा जाएगा पीस मील। जैसे कि ये लकड़ी है, जो पेड़ है, इसको थोड़ा थोड़ा करके काटा जा रहा है, पीस मील करके काटा जा रहा है, इसके छोटे छोटे टुकड़े करके, ठीक है, तो ये होगा। इंटरमिटेंट, एरेटिक, पार्शियली, ये इसके सिनोनिम होंगे। इम्पर इंटरमिटेंट मीन्स क्या होता है, रुक रुक कर, एरेटिक मीन्स भी क्या होता है, रुक रुक कर, पार्शियली हल्का करके, ठीक है, छोटे छोटे टुकड़ों में ये होता है। पिटफुली होता है, बाय फिट्स एंड स्टार्ट्स, इसका एक ईडियम है, इसका मतलब क्या होता है, थोड़ा थोड़ा। antonyms क्या होगा इसका, अब्रप्ट, सडन, अनफोर्सिन, रैपिड, इनका मतलब क्या होता है, जो सडन है, अचानक है, ठीक है, तेजी से है, ये होता है रैपिड, अनफोर्सिन, सडन और अब्रप्ट। antonyms क्या होगा इसका, ये एग्जाम्पल होगा इसका, the reforms were implemented piecemeal. जो रिफॉर्म्स हैं, जो सुधार थे, वो कैसे हैं, किस तरीके से इम्प्लीमेंट किए गए, थोड़ा थोड़ा करके, ठीक। फाउंडर, इसका मतलब होता है असफल होना या फेल होने को कहा जाएगा फाउंडर। इसका एक और मीनिंग होता है, वो होता है स्टेब्लिशर या फिर इनिशिएटर या फिर किसी चीज़ का जो फादर है, ठीक है, वो होता है फाउंडर।
और दूसरा मीनिंग था इसका फेल होना, फ्लॉप होना, मिसकैरी, फॉल थ्रो, ये इसके सिनोनिम है। फॉल थ्रो मीन्स भी क्या होता है? विफल होना या असफल होना। मिसकैरी मीन्स भी क्या होता है? विफल होना। लेकिन इसका एक और मीनिंग होता है गर्भपात होना। अगर गर्भपात हो जाए वो भी होता है मिसकैरी। फ्लॉप विफल होना। कम टू ग्रीफ एक फ्रेज है, इसका मतलब भी क्या होता है? असफल होना। फॉल फ्लैट ये भी क्या होता है? असफल होना, विफल होना, अनसक्सेसफुल होना, ठीक है। तो ये हो जाएगा फाउंडर। एक और फ्रेज आती है ब्रेक डाउन, इसका मतलब ही क्या होता है? खराब होना या फिर असफल होना। antonyms होगा इसका सक्सीड करना, थ्राइव, ट्रायम्फ मतलब विजेता को कहा जाएगा, ट्रायम्फ मतलब विजय होना, प्रॉस्पर होना, समृद्ध होना, ये होगा, ठीक है। एग्जाम्पल होगा इसका the talks foundered on the reform issue. Reform issue, issue पर जो टॉक्स थी वो कैसी रही? असफल रही, ठीक है, तो ये होगा। अगला वर्ड है प्रोस्क्राइब, इसका मतलब होता है बहिष्कार करना या फिर फॉरविड को कहा जाएगा प्रोस्क्राइब। फॉरविड मतलब किसी चीज़ को मना करना या किसी चीज़ से बचना, ठीक है। प्रोहिबिट, बैन, बाइकॉट, ये इसके सिनोनिम होंगे। इम्बार्गो, इंटरडिक्ट, इनका मतलब ही क्या होता है? किसी चीज़ को रोकना या किसी चीज़ से बचना या फिर बहिष्कार करना, ये होता है इम्बार्गो, इंटरडिक्ट करना, ठीक है। तो ये भी इसके सिनोनिम होंगे। antonyms होगा इसका अलाउ करना, परमिट करना, सैंक्शन करना, इंडोर्स करना। इंडोर्स मतलब सपोर्ट करने को कहा जाएगा, ठीक है। तो इसका antonyms होगा। एग्जाम्पल इसका strikes remained proscribed in the armed forces. Armed forces में जो स्ट्राइक्स हैं वो क्या है, प्रतिबंधित रही हैं, ठीक है, तो ये होगा। अगला वर्ड है टेम्पोरल, इसका मतलब होता है सांसारिक या फिर सेकुलर को कहा जाएगा टेम्पोरल, मतलब जो मटेरियल है। सेकुलर मतलब क्या होता है? जो नॉन स्पिरिचुअल है, ठीक है। जैसे कि जो हमारी कंट्री है वो कैसी है? नॉन स्पिरिचुअल है, सेकुलर कंट्री है। जैसे कि पाकिस्तान है वो इस्लामिक है, अफगानिस्तान इस्लामिक है, बांग्लादेश इस्लामिक कंट्री है, ठीक है। लेकिन जो भारत है वो कैसा है? सांसारिक है, टेम्पोरल है, सेकुलर है वो, ठीक है। तो ये होता है नॉन स्पिरिचुअल, वर्ल्डली, मॉर्टल, ये इसके सिनोनिम होंगे। मॉर्टल मतलब भी क्या होता है? सांसारिक या फिर जो नश्वर है। वर्ल्डली मीन्स भी क्या होता है? सांसारिक, तो ये होगा। वैसे टेम्पोरल का एक और मीनिंग होता है, वो होता है ट्रांजिटरी, मतलब जो क्षणिक है, मोमेंट्री है, एवेनेसेंट है, ठीक है। तो इसका एक और मीनिंग ये भी होता है। प्रोफेन, टेरेस्ट्रियल, ये भी इसके सिनोनिम होंगे। प्रोफेन मीन्स क्या होता है? सांसारिक या फिर लौकिक। इसका एक और मीनिंग होता है, जब ये वर्ब फॉर्म में होगा तो किसी का अनादर करना या फिर किसी की अवहेलना करना, ठीक है। टेरेस्ट्रियल क्या होता है? जो भौमिक है या फिर सांसारिक है, ठीक है। antonyms क्या होगा इसका? स्पिरिचुअल, सेलेस्टियल, हेवनली, ये इसके antonyms होंगे। सेलेस्टियल मीन्स क्या होता है? जो स्वर्गीय है या फिर खगोलीय है या आकाशीय है, वो होता है। एग्जाम्पल इसका the temporal possessions of the church, church की अस्थायी संपत्ति, ठीक है, तो ये होगा।
तो गाइस आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू, धन्यवाद। If you like the video please like and subscribe the channel.